हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने मोटरोला एज 30 फ्यूजल एंडुट वाइल फोन में आप जो है कलर टेंपरेचर सेटिंग को आप चेंज कैसे कर सकते हैं और यह लिए चेंज करने के बाद यह सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो हैं आपको डिटेल में जनकारी देने वाला हूं तो चलिए आप जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले थो आपको अपने ओइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करने हाँ ठीक है इसमें आपको आपको यह तीन ओप्षन हो लेते हैं डिफॉल्ट का वाम का और प्रॉल्ट का आपका डिफॉल्ट पर पहले से टिकमाक लगा हुआ होगा को इसे आपको एंटिक कर देना इस तरीके से फिर इसके बाद आपको ये जो pointer आपको शो हो रहा है pointer को आपको उंगली से प्रेस करना है उसे warm पे करेंगे तो आपका देखिए color temperature थोड़ा change हो जाए थोड़ा मेरे mobile phone के display हलकी से red हो गई है अब जैसे मैं इसे cold पे ले जाऊंगा इस pointer को तो देखे white हो जाएगी यह देख सकते हैं ठीक है अब मैं इसे जल्दी यल्दी करके दिखाता हूं यह देखे color color में थोड़ा सा फरकार है display के color में ठीक है तो इस तरीके से color temperature सेटिंग को आप चेंज कर सकते हैं ठीक है अगर cold पे रखना चाहते हैं तो cold पे रखना चाहते हैं तो warm पे रखे लेकिन इसे आपको last में ओके जरूर करना है ठीक है तब यह आपका चेंज होगा है color temperature अब दोस्तों यहाँ पर जो अगर आप यह default के box में अगर आप right tick लगाते हैं और इसे जो है okay कर देते हैं तो इससे होता क्या है कि आपका mobile phone का setting page open करना है 3 Intel पे जप अपको सबसे उपर यह search setting동 का option मिलेगा search setting करना है है अब यह अब आपको search बार में टाइप करना है color temperature एक है color temperature आपको यह पर टाइप करना है तो आपको नीचे की सहाट aún ऑप्शन show हो जागा color temperature का इससे select करना है इससे होता क्या है कि आपका mobile phone जो है आपको directly इस setting page में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा तो एक shortcut तरीका इस setting को ढूंडनेगा आपके mobile phone में